अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। So welcome to my channel English practice with Amir. तो आज हम फिर से एडवांस इंग्लिश स्ट्रक्चर का ये फोर्थ डे है, ये चौथा दिन हमारा है। आज हम पढ़ेंगे, आज भी हम बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर पढ़ने जा रहे हैं। आपको ये सीखकर बहुत ही आपको स्पोकन इंग्लिश में बहुत ही आपको हेल्प मिलेगा, बहुत ही मदद मिलेगी। देखिए हम आज सीखने जा रहे हैं इंस्टेड ऑफ। इंस्टेड ऑफ इसका मतलब होता है के बजाय या फिर के जगह पर। हिंदी में जो बोले, हम अक्सर हिंदी में या फिर अपने उर्दू लैंग्वेज में के बजाय या फिर के जगह पर इस तरह के सेंटेंस हम यूज़ करते हैं, इस तरह के वर्ड यूज़ करते हैं। तो पहला हमारा सेंटेंस है, देखिए, और इसका स्ट्रक्चर क्या है, पहले आपको क्या करना है, एक पूरा सेंटेंस लिखना है आपको। देखिए यहाँ पर पहले सेंटेंस, उसके बाद प्लस इंस्टेड ऑफ, उसके बाद कोई ऑब्जेक्ट, अगर कोई वर्ब है तो वर्ब लिखनी है आपको, अगर ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट लिखिए, अगर कोई वर्ब है तो वर्ब, वर्ब लिखिए। लेकिन सबसे पहले हमें, हमें एक सेंटेंस लिखना है पहले। तो देखिए यहाँ पे एक सेंटेंस है, मैं चाय के बजाय कॉफ़ी पीऊंगा। तो पहले आपको यहाँ एक सेंटेंस निकालना है, मैं कॉफ़ी पीऊंगा, तो I will take coffee, मैं कॉफ़ी पीऊंगा। देखिए यहाँ पर, यहाँ हमारा सेंटेंस खत्म हो गया, I will take coffee, तो यह हमारा सेंटेंस हो गया, I will take coffee, मैं कॉफ़ी पीऊंगा। अब किस चीज़ के बजाय, तो इंस्टेड ऑफ टी, टी के बजाय यानी चाय के बजाय, चाय के बजाय मैं क्या करूंगा, कॉफ़ी पीऊंगा। तो देखिए आपको पहले एक पूरा कंप्लीट सेंटेंस बोलना है और किसके बजाय, किसकी जगह पर, यानी चाय की जगह पर कॉफ़ी पीऊंगा या चाय के बजाय कॉफ़ी पीऊंगा, जिस तरह भी हम हिंदी में बोलें तो आप इस तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इंस्टेड ऑफ के बजाय या फिर के जगह पर। अब दूसरा सेंटेंस लेते हैं, why are you scolding me instead of scolding her या फिर हिम। आप मुझे क्यों डांट रहे हैं, why are you scolding me, आप मुझे क्यों डांट रहे हैं। देखिए ये पूरा कंप्लीट सेंटेंस हमारा हो गया, why are you scolding me, आप मुझे क्यों डांट रहे हैं। ये देखिए हमारा पूरा सेंटेंस कंप्लीट सेंटेंस हो गया। अब किसके बजाय, इंस्टेड ऑफ स्कॉल्डिंग हर, कोई अगर फीमेल है तो हर लाएंगे आप, अगर मेल है तो हिम लाएंगे। Instead of, instead of scolding her, उसे डांटने के बजाय। देखिए अब इंस्टेड ऑफ के बाद आपको <clears throat> अगर वर्ब है तो वर्ब यूज करना है, अगर, अगर कोई ऑब्जेक्ट तो ऑब्जेक्ट यूज करना है। क्योंकि यहां पर देखिए हमारा एक वर्ब है यहां पर हमारा, तो हम यहां पर वर्ब यूज करेंगे इंस्टेड ऑफ स्कॉल्डिंग हर या हिम, उसे डांटने के बजाय, इंस्टेड ऑफ स्कॉल्डिंग हिम, उसे डांटने के बजाय। तो why are you scolding me, आप मुझे क्यों डांट रहे हैं, इंस्टेड ऑफ स्कॉल्डिंग हर, उसे डांटने के बजाय। देखिए आप इंस्टेड ऑफ के बाद मैंने आपको क्या कहा, आप वर्ब भी यूज कर सकते हैं, अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट यूज करें। तो चूंकि यहां देखिए <clears throat> स्कॉल्डिंग, सॉरी स्कॉल्डिंग क्या हमारा एक वर्ब है, तो हम यहाँ पे इस ऑफ के बाद हम वर्ब हमने यूज किया।
अब हम तीसरे सेंटेंस पे आते हैं। You sleep in this room today, आज तुम इस रूम में सो जाओ। Instead of sleeping in that room, उस रूम में सोने के बजाय आज तुम इस रूम में सो जाओ। देखिए पूरा सेंटेंस पहले हम लेंगे एक, तुम इस रूम में सो जाओ, you sleep तुम सो जाओ, इन this room today, आज इस रूम में तुम सो जाओ। अब किस, किसके बजाय? Instead of sleeping in that room, उस रूम में सोने के बजाय। देखें तो पहले हम, हम, हमने एक कंप्लीट सेंटेंस हमने कहा, यहाँ तक हमारे कंप्लीट सेंटेंस हो गया। You sleep in this room today, तुम आज इस रूम में सो जाओ, किसके बजाय? Instead of sleeping in that room, उस रूम में सोने के बजाय। देखिए इंस्टेड ऑफ के बाद मैंने क्या लगाया? वर्ब थी तो मैंने वर्ब लगा दिया। लेकिन यहाँ पे देखिए इंस्टेड ऑफ के बाद देखिए टी, टी एक नाउन है तो हमने यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है तो हमने यहाँ ऑब्जेक्ट रख दिया। अगर कोई वर्ब रहता तो वर्ब मैं, मैं रखता यहाँ पर। तो आपको समझ में आया हो गया, आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। I would like to go to Delhi, मैं दिल्ली जाना चाहूँगा या पसंद करूँगा, instead of going to Patna, मैं पटना जाने के बजाय मैं दिल्ली जाना चाहूँगा। देखिए हमने पहले पूरा कंप्लीट सेंटेंस रखा है, I would like to go to Delhi, मैं दिल्ली जाना पसंद करूँगा। कहाँ जाने के बजाय? Instead of going to Patna, Patna जाने के बजाय। तो पहले आपको एक कंप्लीट सेंटेंस रखना है और किसके बजाय आप बोलना चाह रहे हैं तो वहाँ पर आपको ऐस-, ऐसा यूज़ करना है। तो आप ज़रूर इसका यूज़ करें, आप बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर है। अगर आप स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो आपको न्यूज़पेपर में भी आपको पढ़ने में हेल्प मिलेगी और <clears throat> अब जब आप बात करेंगे स्पोकन इंग्लिश में तो आपको बहुत काफ़ी मदद मिलेगा इससे और आप बेटर स्पीकिंग कर पाएंगे। तो पहले आप सबसे पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप भी घर पे इसको बैठ कर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो I hope कि आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो गाइज, तो हम इंशाअल्लाह अगर आप लोग इसी तरह हमारा सपोर्ट करते रहें तो मैं इस सीरीज़ को जो है आगे बढ़ाता जाऊंगा। तो आप इसे ज़रूर यूज़ करें और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तो अगर कोई डाउट होगा, अगर आप कमेंट बॉक्स में पूछेंगे तो मैं इंशाअल्लाह ज़रूर रिप्लाई करूंगा। तो बस आज तक की, आज के लिए बस ये इतना ही। फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.